सकें। लकड़ी के पोल और दरख्तों पर हमने बिजली लगाई है।
नहीं, गुंडागर्दी नहीं है, लेकिन ये गुंडागर्दी जो चलाते हैं ये बड़े बड़े लोग चलाते हैं सर, जिनके पास पैसा है। हमें है गरीब बंदे।
अब क्या नाम है आपका?
अब्दुल लतीफ़।
मुझे बताएं कि कल एक वीडियो वायरल होती है, एक शख्स यहाँ से उठ के जाता है डोडा में, डोडा में कुछ एप्लीकेशन देता है कि Transformer को इशू को लेके, तो क्या पूरा मुद्दा है ज़रा बताएं। क्या, क्या एडमिनिस्ट्रेशन क्या रिक्वेस्ट रहेगी आपकी?
हमारी रिक्वेस्ट यही है कि हमें गरीबों को भी देखा जाए और ग्राउंड पे देखा जाए।
नहीं, उसमें ये बताया जा रहा है कि उसमें वो कहते हैं, एक बयान में वो कहते हैं कि गरीबों को दबाया जा रहा है, तो वो कौन से गरीब है जब आप साथ ही है?
सर वो ही हमें दबा रहा है ना। आप ही देखें इधर सर, एक उसके मकान के साथ Transformer, दूसरा वो बोल रहा है मेरे मकान के आगे आना चाहिए, मैं ही दूंगा ज़मीन। तो इसमें दबाने की बात है ना, ये हमें दबा रहा है ना।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
क्या नाम है आपका?
मुजफ्फर अहमद मेरा नाम है। अस्सलाम वालेकुम।
जनाब मुझे बताएं कि Transformer को लेकर आपको एक मुद्दा बन चुका है और जो जिस बंदे ने इल्ज़ाम लगाया, खुशी मोहम्मद ने इल्ज़ाम लगाया कि मेंबर शराब पीता है, उनको Transformer हमारे जगह पे लगा लगना चाहिए, तो क्या आपको लगता है कि किस जगह Transformer लगना चाहिए? और दूसरी बात, क्या आपका मेंबर शराब पीता है?
सर जो हमारा मेंबर साहब हैं सर, इनका इनको ये सरासर इल्ज़ाम लगाया गया है।
हम्म,
जो हमारे मतलब अगर ये शराब पीता तो ये लोग इसको मेंबर नहीं चुनते फ़िलहाल, जो इतने पब्लिक है इसको मेंबर नहीं चुनते हम लोग, इसलिए ये उस काबिल थे, इसको हमने मेंबर इसलिए चुना।
हम्म, हम्म,
तो सर ये सारा सर उस पर इल्ज़ाम लगाया गया। बाकी रहा सवाल Transformer का, सर Transformer जो है वो हमने सही जगह पर लगाया।
हम्म,
जब Transformer हमारा आया, Transformer हमारा रोड पे पहुंचा तो सब लोगों से मशवरा हुआ कि यार सब जो जितनी भी आप पब्लिक हो आप Transformer लेके घर जाओ।
हाँ,
हम उठे यहाँ से, हम लोग ही गए और हमने Transformer लाया। कोई चार बंदों का काम नहीं था ये कि चार बंदे हम वहाँ से उठा के इसको यहाँ पहुँचाते। सर ये सब पब्लिक गई और हमने वो वहाँ से Transformer जो लाया यहाँ पे और सही जगह पे लगाया। लेकिन इन्हीं लोग जो यहाँ से कंप्लेंट लेके जाते हैं डीसी ऑफिस डोडा, इन्हीं लोगों ने जहाँ पे हमने बोला कि आप आओ जी, सब ने बोला कि आप भी आओ, लेकिन ये वहाँ Transformer लाने के लिए नहीं पहुँचे, कोई भी नहीं आया वहाँ। हमने फिर उनको कॉल किया कि यहाँ बंदे कम हैं, आप आओ, अगर आपको पोल कम है हम आपको पोल देंगे, Transformer सही जगह पे लगेगा, अगर किसी चीज़ की समस्या होगी हम आपको वहाँ भी आपके साथ हैं, दूसरा Transformer आपको दिलाएंगे, आप बोलो। लेकिन ये वहाँ नहीं आए और हमने वो Transformer वहाँ से उठा के मुश्किल से एक दिन पहुँचाया बुधन में, और बुधन से हमने फिर जब कमी पड़ गई तो वहाँ हमने चार पांच मज़दूर किए, उनको पैसे दिए और पैसे दिला के हमने Transformer जो है यहाँ पहुँचाया। और जब हमने यहाँ Transformer पहुँचाया, अब जब हमने यहाँ पे फिट किया तो इन्होंने ऐसे ऐसे इल्ज़ाम लगाए कि उन्होंने जी रात भर इन्होंने काम किया है, लेकिन रात को कोई काम नहीं हुआ है, न कोई यहाँ शराब पीती है पीता है, न कोई ये ऐसा यहाँ गांव है, यहाँ पे सिर्फ इस्लाम चलता है, यहाँ पे अच्छे अच्छे लोग हैं, यहाँ पे वो कोई फसाद गुंडा नहीं, गुंडागर्दी नहीं है। लेकिन ये गुंडागर्दी जो चलाते हैं ये बड़े बड़े लोग चलाते हैं सर, जिनके पास पैसा है। हम हैं गरीब बंदे सर, हम क्या गुंडागर्दी करेंगे? और हम को, हम कौन होते हैं गुंडागर्दी करने वाले? हमारे जब चला चलती नहीं है कहीं, हमारा हम गरीबों की आवाज़ कोई सुनता नहीं है, इनकी ही सुनता है, क्योंकि इनके पास पैसा है, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे कौन सुनेगा? तो सर यही है रिक्वेस्ट, इससे ज़्यादा हम क्या कहेंगे। हम डीसी ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन डोडा से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इस गरीब सा अवाम पे तहकीकात की जाए कि कहाँ अच्छा हो रहा है, कहाँ बुरा हो रहा है, और कहाँ पे सही काम हो रहा है, कहाँ पे गुंडागर्दी चलते हैं, कहाँ पे घोटाले हो रहे हैं। ऐसे इल्ज़ाम डीसी साहब डोडा रिक्वेस्ट करते हैं हम कि ये ऐसे जो इल्ज़ाम लग रहे हैं हमारे मेंबर साहब के ऊपर, आप ग्राउंड पे आके ग्राउंड लेवल पे देखें, और ये जो आपकी चैनल के माध्यम से हम इस खबर को डीसी साहब डोडा से पहुंचाना चाहते हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बुरहानुद्दीन है।
बुरहानुद्दीन जी, मुझे बताएं कि क्या वजह हुई और Transformer को लेकर जो एक इशू बन चुका है, तो क्या आपको लगता है कि कहाँ पे Transformer लगना चाहिए? और जो उसने ये बात कही कि गरीबों को दबाया जा रहा है, तो वो कौन से गरीब है जिनको दबाया जा रहा है?
हमें ये है कि Transformer हमें ज़रूरत थी। तो और ना हमें पोल थे, ना हमें तार थी। तो Transformer जितने मिसाल इस वक्त चौतालीस घर है, चौतालीस घर हो के यानी हाफ हाफ होता है बाईस बाईस घर।
हम्म
वो बाईस बाईस घर हम आते हैं।
हम्म
वो Transformer जो लगा यहाँ पे, वो इस वजह से लगा कि हमने हाथ खुशी मोहम्मद से छुटाया वहाँ से, क्योंकि जब कुछ भी होता था, यहाँ कमेरियाँ होती थी, यहाँ कोई घास काटना होगा, यहाँ कुछ भी एक दाड़ा होता था खुशी मोहम्मद का।
हम्म हम्म
इसलिए हमने मशवरा करके सब यहाँ गांव वाले ने मशवरा करके और यहाँ Transformer लगाया। आप भी देख सकते हो, अगर गलत हो तो आप भी बताएं, अगर ठीक हो तो आप देख सकते हो ग्राउंड लेवल पे, यानी मंगला से ऊपर लेकर तो बुदनी तक, बुदनी से साथ, बुदनी के साथ में तक, यानी वहाँ तक ये Transformer है। बाईस घर, दूर दूर घर है, आप भी देखिए। इससे ज़्यादा क्या कहें, यही है सामने।
क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम शबीर अहमद है। मैं वार्ड पंच सत्रह वार्ड नंबर तीन का हूँ और जो भी इसने खुशी मोहम्मद ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाए हैं वो बेबुनियाद है।
कौन कौन से इल्ज़ाम उसने लगाए आप?
उसने इल्ज़ाम लगाया है कि ये शराब पीता है और लोगों के साथ गलत भेदभाव करता है। ऐसी कोई बात नहीं है, मैं कुछ नहीं करता हूँ। मैं लोगों के काम करता हूँ, लोगों के भले के लिए चलता हूँ, रात दिन इनके पीछे चलता हूँ। ऐसी बात नहीं है, मैं लोगों के भले के लिए जहाँ भी जाता हूँ लोगों के भले के लिए, किसी के साथ मैं बदतमीज़ी नहीं करता हूँ, ताकि अगर मैं बदतमीज़ी करता मेरे साथ इस वक्त इतने बुज़ुर्ग लोग खड़े नहीं होते। तो जो भी मैं काम करता हूँ ये उसमें टांग अड़ाने की कोशिश करता है।
अच्छा, मुझे Transformer को लेके जो एक मुद्दा बन चुका है, वो क्या पूरे मुद्दा क्या है पूरा मुद्दा?
ये Transformer इन्हीं बुज़ुर्ग लोगों ने मशवरा करके लगाया है जी, क्योंकि उन्होंने देखा इतने घर आपने अभी देखे, सबके दरवाज़े पे लकड़ी के पोल लगे हुए हैं, किसी के दरवाज़े पे कोई लोहे का पोल नहीं लगा हुआ है। इसलिए जो उसका एरिया पड़ता है पार जो एक मोहल्ला आता है तो उस मोहल्ले में सबको ये लोहे के पोल हैं लगे हुए हैं और उसके घर के पीछे Transformer लगा हुआ है।
हम्म
उन उस Transformer में से दो फेस उधर को ही जाते हैं, तो वो चौंतीस पैंतीस घर वो गिनता था कल, वो झूठ है, उसमें कुछ नहीं है।
हम्म
उसमें मैंने डिवाइड किया, एक Transformer पे इस वक्त चौतालीस कनेक्शन चल रहे हैं सारे, जो इधर जो नया लगा है ये भी उधर ही है, ये सारा वार्ड का चौंतीस कनेक्शन, ये चौतालीस कनेक्शन है।
हम्म हम्म
तो ये बाईस बाईस आ रहे हैं हम दो Transformer पे।
बाईस बाईस आ रहे हैं।
तो ये इन्हीं बुज़ुर्ग लोगों ने मशवरा करके ये लगाया है, सेंटर प्लेस में लगाया है।
हम्म।
तो ये ठीक जगह, इनका इल्ज़ाम जो है ये गलत है। ये बोलता है मेरे दरवाज़े के बाहर दूसरा लगाओ।
चलो, बहुत बहुत शुक्रिया।